हिकानी जखालू ने एजेटो जिमोमी को हरा कर नागालेंड में इतिहास रश्टिया है तोलवी गाउं की रहने वाली जिमोमी को साल 2018 में नारेश शक्ति पुरुसकार से भी सम्मानित किया गया था NDPP के हिकानी जखालू ने दीमापुर से ये जीत हासिल की है नागालेंड में पहली बार किसी महिला ने विधान सभा चुनाव जीत कर इतिहास रचा है बता दे कि नागालेंड के 1963 में राज्य बनने की बाद से यहां कोई महिला विधायक नहीं बनी थी ऐसे में इस बार सबकी नजरें चार महिला उमीदवारों पर थी यहां NDPP और BJP मिलकर चुनाव लड़ रही थी अकुलूतों विधान सभा सीट से BJP के मौजूदा विधायक काजितों के नीमी निर्विरोध चुनाव जीते थे 60 सदस्यों वाली विधान सभा के लिए यहां 27 फरवरी को चुनाव हुए थे इस बार कुल 83.6 फीजदी मद्दान हुआ था फिलाल यहां Nationalist Democratic Progressive Party और BJP की गठवन्धन सरकार है फिलाल इस खबर में इतना ही देखते रहिए जी मीडिया